किस दिशा में स्थापित करना चाहिए कौन सा यंत्र, जाने व्यवसाय या घर में कैसे मिलेगा लाभ। हिंदू धर्म में यंत्रों का बहुत बड़ा महत्व है। किसी भी पूजा या यज्ञ में यंत्र का बहुत महत्व होता है। प्राचीन काल से मनुष्य यंत्रों का निर्माण एवं उनका प्रयोग करता रहा है। आर्थिक स्थिति को सही करने के लिए, शत्रुओं पर विजय प्राप्ति के लिए, देवी देवताओं को खुश करने के लिए कई तरह के यंत्र प्राचीन काल से ही इस धरती पर मौजूद हैं। आइए जानते हैं कौन सा यंत्र घर में रखने से आपको लाभ मिलेगा और कौन सा यंत्र आपके लिए शुभ रहेगा। श्री यंत्र। श्री यंत्र को सबसे महान और सर्वाधिक फल देने वाला यंत्र माना जाता है। इसकी स्थापना और पूजा करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और जातक पर कृपा बनाए रखती है। इस यंत्र को पूजा स्थल पर रखा जाता है। मान्यता है कि इस यंत्र को घर में स्थापित करने से सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। स्फटिक श्री यंत्र। स्फटिक से बना श्री यंत्र, दक्षिणावर्ती शंख, गोमती चक्र एवं तुलसी पत्र जिस घर में हो वहां धन और ऐश्वर्य की कोई कमी नहीं होती है। स्फटिक के श्री यंत्र को समस्त प्रकार के श्री यंत्रों में सर्वश्रेष्ठ माना गया है। वास्तु निवारण के लिए स्फटिक श्री यंत्र श्रेष्ठतम माना जाता है। सुख समृद्धि यंत्र। सुख समृद्धि यंत्र से व्यापार, विदेश गमन, राजनीति, गृहस्थ जीवन, नौकरी आदि में इस यंत्र का उपयोग करने से सुख एवं समृद्धि प्राप्त होती है। इस यंत्र से चल एवं अचल दोनों तरह की संपत्ति प्राप्त होती है। इस यंत्र की पूजा करने से मानसिक शांति और सहिष्णुता में वृद्धि होती है। व्यापार वृद्धि यंत्र। शास्त्रों के अनुसार व्यापार वृद्धि यंत्र एक अत्यंत चमत्कारी यंत्र है। व्यापार में उन्नति के लिए व्यापार वृद्धि यंत्र की स्थापना की जाती है। इस यंत्र से व्यापार में आने वाली रुकावटों का अंत होता है तथा विकास में वृद्धि होती है, धन का आगमन होता है। कुबेर यंत्र। शास्त्रों के अनुसार भगवान कुबेर धन के स्वामी देव हैं। कुबेर जी का पूजन जब देवी लक्ष्मी जी के साथ किया जाता है तो वह शीघ्र प्रसन्न होते हैं। इनकी कृपा से धन, वैभव और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार कुबेर जी उत्तर दिशा के स्वामी हैं, इसीलिए घर की उत्तर दिशा में ही स्थापित करें। वास्तु यंत्र। चारों दिशाओं से मिलने वाली ऊर्जा तरंगों का संतुलन ही वास्तु कहलाता है। जब इन तरंगों में असंतुलन होता है तो कई तरह के दुष्परिणाम आपको देखने को मिलते हैं।
वास्तु यंत्र की पूजा करने से घर का वास्तु सही रहता है और घर में हमेशा सुख शांति बनी रहती है। साथ ही घर में किसी तरह की समस्या नहीं रहती है। Hanuman yantra. समस्त कष्टों के निवारण के लिए हनुमान जी के यंत्र की स्थापना की जाती है। इस यंत्र को साधना के द्वारा भी प्रसन्न किया जा सकता है, क्योंकि इनमें स्वयं हनुमान जी विराजमान रहते हैं। इस यंत्र से सांसारिक दुखों से छुटकारा मिलता है और क्रूर ग्रहों का प्रभाव भी खत्म हो जाता है। इस यंत्र से जादू टोना और भूत प्रेत आदि का भय भी खत्म हो जाता है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो आप इसे अपने अन्य शुभचिंतकों के साथ जरूर साझा करें। और कोई सवाल हो या कोई सुझाव है तो कमेंट में लिखें या ईमेल पर भेज सकते हैं। ईमेल डिस्क्रिप्शन या चैनल पेज पर मिल जाएगा। धन्यवाद।